तो आप लोग के साथ में मैं शेयर कर रही हूँ एक और फीडबैक हमारी प्रोडेक्ट्स और हमारी मेंबर्शिप के तो मैं जदा आप लोग का टाइम नहीं लूँगे विकॉज अलड़ी बहुत सारी वीडियोस पढ़ रही है चैनल पर आप लोगों के लिए बाकी मैं आप करती रहती हूं कि आप लोग चीजों को करें आप लोग फालतू चीजों पर अपने पैसे वेल्स ना करें क्योंकि देखो नाचुरल चीज है नाचुरल होती है जो भगवान ने आपको दी है वही चीज सच है और वही चीज आपकी हमेशा रहती है आपके साथ करोगे तो साथ रहेंगी और अगर आपके हैर नहीं करोगे तो आपके साथ नहीं रहेंगी ठीक है तो शुलिए देख लेते हैं इन मैम का एक बार फीडबैक आप देख सकते हैं आफ्टर और विफोर की फोटो हैं काफी इंप्रोमेंट आया हुआ है और हेरलान के इतनी पीछे जा चुकी थी काफी फिल हो चुकी है गौड ब्लेस यू सावी तो गाइज आपको यहीं मिलेंगे और कुछ भी नहीं सो थांक यू सो मच देख तो गाइज आप लोग मैनज करोगे तो रिजर्ट्स आपको यहीं मिलेंगे और तहीं जाने के जरूरत नहीं है दूसरी मेरी एक मेंबर है जिनका फीडबेक हमारे पास आया हुआ है उनका भी मैं आप लोग को फीडबेक शेयर करी हूँ यह मेरा खुद का आप लोग देख सकते हैं कितना डिफरेंस है हेर लाइन फिल हो गई है मेरी ठीक है दूसरा मैं आप लोग को एक और फीडबेक दूंगी लिखा है और आप लोग मैंम को फीडबेक सुनिये काफी इंके में भी क्योंकि मैं इन्होंने मुझे बोला है कि सीमा जी आप मेरा फीडबेक जरूर डालिएगा हेर फॉल कम्प्लीटली रुक गया था हेर रीग्रोट करना है अभी वो भी कर लेंगी सीमा जी मुझे उस पर पूरा पूरा भरोसा है विश्वास है वो कुछ भी कर लेंगी उनके रेमेडिस में इतना दम है थैंक यू हाई सीमा जी मैं आपका सब्सक्राइबर हूं और आपका मेंबर्शिप भी ले लिया था पहला मेरा बालों को लेके बहुत परशान होता था बहुत रेमेडिस भी ट्राय किया था बहुत यूटुब में वीडियो भी सर्च किया था एसा सर्च करते करते एक दिन आपका मम् अबातों मेरा दिल को चूलिया और उन्होंने बोला ता मा कभी जूट नहीं बोलती है वो बच्छों को अच्छे सिखाती है और वर्ड मुझे बहुत अच्छा लगा अपके बारे में आपका वीडियो देखने लगा तब अब तब से पहले अभी तब में कोई टोनर और रिं कपला फ्रेमडी सापका फालो भी कर लिया था बहुत अच्छा था रिजल्ट उसके बाद आपको कांटक्ट करके आपका मेंबर्शिप भी ले लिया था पहला पहला मेरा वीकली एक बार हैड़ वाश करने तो बहुत हैर फॉल होता था आयल करने के बाद भी बहुत हैर बहुत बहुत अच्छा हैं आपका रेमड़िस में दिल से आपको धन्यवाद बोलती हूं आपका ममी जी को प्रानाम बोल दे मेरे तरख से बिकॉस उनकी वज़े से आपको मिल पाई में तैंक्यू तैंक्यू वेरी मच्छ सीमा जी आपका रेमड़िस बहुत अच्छा हैं मेरा बेटी भी डान्रफ से पांच साल से वो परिशान है और कोई कुछ भी करें और डान्रफ निकलती भी नहीं है और ऐसा हर वी काता है आपका रेमड़ी ओ डान्रफ एक बार यूज किया था बिलिव में और डान्रफ पे इतना ज बहुत बहुत अच्छा है मैं सबको कहते हूं सीमा जी को एक ट्री मन्स टू सिक्स मन्स दे दीजिए ओ आपका हर प्रोब्लम से हेर प्रोब्लम से आपको रिलीव कर देगा ए मेरा पर्सनल एक्स्पीरेंस है मैं तीन महीने उनका मेंबर्शिप ले लिया था बट मैं सोच पी मुष्किल से नहीं मिलता है बट ओ फिर भी ओ घरेलो हूम रेमेडिस बहताती है ओ बहुत अच्छे से ओ डील करती है मैं कितनी बार कितनी कुष्यंस पूछती है ओ अच्छे से स्माइल करते हूं सब आंसर देती हूं इतना मुश्किल का मैं मुझा पता है ओ चोटे आजसर देती हैं आप बहुत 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 अच्छे हैं आपका रेमेडिस बहुत अच्छे है थाक्यू आपकी यह स्यायो हैं तो आपसी आप लोग को नहीं करते आपूर कि jóते हैं नहीं कुछ नहीं बोलते हैं कि भाई ये तो उनकी जैनेटिक है जैनेटिक वैनेटिक कुछ नहीं होता है ठीक है अगर आप के यर नहीं करते हो न तो आपके बाल खराब हो जाएंगे और आगर आप लोग चाहते हो एक्सपेरिमेंट करना तो आप एक महीने के लिए अपने बालों में कुछ मत करें अगर आपके बाल जैनेटिक ही अच्छ न तो आप उनको आप शैंतिंहीं कर आप घ्रि नहीं आप देखिए है आपके बाल क्या जैनेटिक सही रहते हैं नहीं रहते मेरा बेटा है कृष्णा और आप लोग चैनल पर उसकी वीडियो देखते होंगे सीमा व्लॉग पर उसके सर पे बाल बहुत कम थे साइड साइड से बाल ही नहीं थे उसके जब वो पैदा हुआ था मैं आप लोग को उसकी फोटो शेयर करूंगी और अभी मेरा चैनल पर चल चैनल पर डानना ठीक है और फिर उसके बासे मुझे व्लॉग चैनल पर एप्लिकेशन देना होता है कमेंट्स के आंसर करना मैं वन येर की हैरो चैलेंज पर सभी कमेंट्स के आंसर करती हूं रात के तीन से चार बजे तर तक जिस दिन वीडियो जाती हो उसी दिन मैं आंसर आएंगे extension आप मत करवाईए मत करवाईए आप लोगों से हां जोड़कर request है extension में आपके बालों को attach किया जाता है that's it और कुछ नहीं किया जाता है जो चीज़ आप जड़ से grow कर सकते हो वो चीज़ आप करो ठीक है मेहनत करो रिजर्ट्स आएंगे खाना बनाते हो मेहनत कर तो आप खाते हो ठीक है अपने परिबार को आप देते हो उसी तरीके से आप महनत करेंगे तो आपके बाल आपका चेहरा आपकी बॉड़ी खुबसूरत होगी ठीक है तो अपने बालों में जान डालिए घर की चीजों से नाचुरल हर्प से जो हमें गॉड ने दिया हुआ है मैं आप लोगों ने अपना टाइम निकाल कर मुझे फीडबैक दिये मैं आप लोग को ऐसी ही एक बार चेक करवा देती हूँ कि मेरे पास अल्रेडी बहुत सारे मेंबर्शिप है ठीक है मुझे मेंबर्शिप के लिए कोई दिक्कत नहीं है और मैं आप लोग को यहां पर यहां पर दिक्कत नहीं है मेंबर्शिप में आपको रिजुट्स अज़ादा अच्छे मिलते हैं क्योंकि आपको हम रह महीं नई रैमेडीज बताते हैं आपके बालों के अकौर्डिंग आपकी समस्या के अकौर्डिंग प्रोडेक्स में हम आपको तीन चीज देते हैं जो बाद आप लोग चाहें तो मेंबर्शिप जोइन करें या आप चाहें तो चैनल से भी चीज़ों को कर सकते हैं थैंक्यू सो मच मैं मलती हूँ आप लोगों से एक बहुत भी बढ़िया फीडबेक के साथ में बाई